बॉर्निंग दोस्तों मैंने आपको 10th की वीडियो एक रिशेटी चेक्टर दिया है करवाया है आज मैं 9th क्लास के लिए बच्चे लेके आ रहा है कि नाइंथ का यह जाए ताकि दोनों आपको बच्चे क्लास टैट नहीं कर रहे हैं उनको इस इच कल आप एक आप लोग इस वीडियो को सब्सक्राइब करें शेयर कर यापने दोस्तों को जो नाइंथ क्लास हैं पढ़ते हैं और जो बड़े वाई ह दोस्त हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वह इतने भी जो स्टूडेट है आपके पास नाइंथ क्लास का पिन दीख है उनको बोले कि वह सब्सक्राइब करें और डाउनलोड करें कई बार बच्चों का एक प्रोब्लम आ रही है कि वीडियो साफ नहीं आ रही तो उसका कान क्या है कि आप नेट की प्रोब्लम में हो यदि आप उसको डाउनलोड कर लोगे वीडियो को उसके बाद उसको देखोगे तो आपको हरेइच चीज क्लियर दिखाए देगी चलिए दोस्तों मैं आगे की तरफ चलता हूं मैं आपको चटर कराता हूं मोशन स्टार्ट करते हैं मो बोल की दूरeld मैं अपनी जगह पर खड़ा हूं या अपनी जगह बैठा हूं मैं अपनी जगह से इन नहीं ला टाइम बढ़ रहा है को चीजन नहीं करताए समय के साथ और ऑपनी स्राउंडिंग यािन आपने आस पास की चीजों का रिस्प्र्या को ज़प मैं व्रच पर होता हम जैसे मैं बीछोंक हटा तो मैंने एक पोज़िशन को चेंच किया चेंच करने से क्या होगा कि आसपास के जो वोल्स है उन से मेरा इस एक डिस्टेंस हो गया छैंड होने कि वज़े से क्या हो गया मैं किसमें यानि आपके सूरांगिं को चाले करता और ज़ए चैंज करता है उसे जाखने आपका पायघ्वे से नहीं चलता है तो अपनी जगे से नहीं हिलता तुसे क्या का जाएगा रही है वह आसपास की जगह के रिस्पेक्ट में क्या वतिया है अपरे एक फॉसिशन को चैंज कर रही है तो क्या हो गया ? मोश्य प्रॉपंग मिएरे रिजए क्या है रघर powder सोरी तो हम बताते हैं रेसट क्या है रेस रिजिए क्या आप्यों करें है ? लरै अबता राथे वन ऐन Sn, हमदो इंखते है जुर। पताते हैे ..... जब कोई अपनी पोचिशन को चेंज नहीं करता, जब करता है, चेंज अपनी पोचिशन को चेंज नहीं करता, इस पोजीशन with respect to with respect to its surrounding surrounding के respect में यदी कोई दियक्य रिस्पेक्ट में di Findingaufen अपनी स्षराउण्दिंगción mendate में यहां कर दो मैं इंड जगह को चेंग तरहां इदर आँ यह इंड जा रहा हूँ यह इतर आँ आँ आपनी पोजिशन को आपनी सामपी को डिस्ट पर चेंग कर रहा हूं i.e. I am in motion तो मैं क्या होगा? motion में होगा तो यह rest क्या होगा? जब मैं अपनी position को change नहीं करता आपनी position पर रहता हूं तो रेस्ट है जब मैं आपनी position को change करता हूं आगे तीछे, उपर नीचे कहीं भी जाता हूं तो वो क्या हो गया motion हो गया अब मोशन के तने हैं इते हैं से सब्सक्राइब Mär다면 कि इनर हैं लिदिय子 हमेह ऑ Daisy humans इतने व्हों गेपले लीडेर मोशन तकि यह अद्यक्राइब मोटेसे सब्सक्राइब मोच्न request गता होता है गानी डाय में चलता है एक सदक है फूरी लंडी और उसी पे चलता रहता है तो से बोलते है ली जो वे जाता है जब कोई पर येक्स सीधी रेखा में चलेगा वह इदर उधर सेट जाएगा उसे बोलते है linear motion when any object when any object move in a straight line move in a straight line that is known as linear motion it is known as linear motion or rectilinear motion जैगा जाएगा जब कोई object एक सीधी डारेक्शन चलता है एक ही स्टेप पात में चलता है उसे क्या आजाएगा linear motion पाजाएगा और रेक्टी लीडियर मोशन कहा जाएगा दूसरी बात आती है रेक्टी लीने के बार दूसरी बात आती है सर्पुलर मोशन कि वे एनियों जैक्रों पात वेयन एक होट आज जैए है कर दो होलग है इनि असे आपकों करता है जैसे में यह लागी पॉजिशन से यह दून गया वादिस नहीं आपक्रण कर रहा हूं तो उसके बाद आता है आपका तीसरा और वाइब्रेटरी और वाइब्रेटरी और वाइब्रेटरी पोगteटरी और वाइब्रेटरी और आना हीव्यग के जिसमे वीटी प्रोमिट्स मुईन पोजिशन से क्या होता है आप आपका मोबाइल है तक जैसे पोला पे वो अपनी ऐसे घर घर लगता है दूसरी बात है आपके उपर छत के उपर आपकी मम्मी ने वाइर लगा रखिया है अब उस वाइर को खीचो ऐसे और छोड़ दो वाइर कभी उपर जाएकी नीचे जाएकी तो इससे क्या होगा यह पता कि बीट विसे वो फोजिशन तो यह है मिन मतलब जो क्ष जेब आप उसको खीचो नीचे की तर जाते है फिर चोड़ते उपर के तर जाती है यानि कि जब आपनी पुर नीचे या आगे या पीछे जाता है तो उसे बो तो से क्या कहा जाता है वाइबरेटरी और ओसीलेटरी मोशन समझ आगी आपको तो अब मैं आपको समझाने जा रहा हूं कि कि अब्जेक्ट कितनी तरहेंगे हैं अब मैं अब्जेक्ट के बारे पालता हूं पहले आपके समझो दुबारा दाता हूं रेस्ट क्या है वैद अब्जेक्ट को चेंज कर देता है तो वह मोशन में आ जाता है विद रिस्पेक्ट सरांडिक सरांडिक मतलब अपने चालों तरफ क्यों से विद आइं समय के साथ आइंगे साथ आप जैसे में एक दो तीन चार पांट छे जाथ आठ आठ नो दस यानिकि 10 सेकिंड हो चुकिया है दस सेकिंड हो गए मगर मैं आपने पोजीशन से नहीं किला तो इसका मतलब कि आयम एंड्रेस्ट टाइम के अगया अगया मोशन के अंदर आगया सहे मेरी वाल तो मोशन में आ गया तो कि में आगया थे और ऋ कर दाल हो तो मैं मोशन नहीं कि अपनि पोजीशन पर ऐसे रहता हूं पर वरक्र मुट ऑम संधियो साइकिल अब स्टेट पास्रा जाय यह आठकित। तो वह जाब चलते हो तो कौन सा नोशन होता है का मगर आपका साइकल का पहिया को साक या चलता है कि तो गुप कर रहें जो है सब्धों जो आपकी गड़ी कीशोईना ऐसे खुमती है लोग जो एक बट्टा बांद देवर तो ऐसे गुमाते हो चोटे पच्छे गुमाते हैं तो उसे क्या जाता है सर्कुलर मोशन वह कौन सा मोशन कहलाता है अब ऊसिलेटर के औरλάइबरेंटर मोशन क्या होता है तो फिर चोड़ते हो फिर फिर जाता है तो रहा है तो एक यारता है आप का जो मोबाइल है वह भी और बना जाए लिए हम पार हाई वाइबरेटरी हो एक तरह नहीं पर पर अगर आप पढ़ा यह वाण डी ओजेंट वाण डी ओजेंट का मतलब क्या होता है विच है ओनली बनाइबेंशन जिसकी केवल एक डाइमेंशन उसे बोलते हैं वाण डी ओजेंट जिसकी केवल एक डाइमेंशन उसे बोलते हैं वाण डी ओजेंट जिसकी दो डाइमेंशन उसे टूडी ओजेंट इसकी तीन वज़ेंशन अप डाइमेंशन समझे लोग मतलब क्या होता है वंच अटी का मतलब समझो क्या होता है when being आप यह तो लेंद्ध की बात करो, यह अकली ब्रेट की बात करो, यह अकली हाइट की बात करो, यह तो लेंद्ध की बात करो, यह ब्रेट की बात करो, यह हाइट की बात करो, किसी एक की बात करो, लेंद्ध की करो, यह ब्रेट की यह हाइट की, एक्जामिन एक लाइन कीश द निए अब्जेक्त नहीं इंवर्स में, सिर्फ मोशन और फोटो को हम वंडी में गिनते हैं, बगए हम मानते हैं कि जिसके अदर एक डाइमेंशन ही है तो लेंद्ध यूज ओ, ब्रेट यूज ओ, चाहे है है तो उसे क्या कहा जाएगा, वंडी कहा जाएगा तो अब 2D, दूसरा उपजेक्ट होता है, इन विच ओनली वन डाइमेंशन यूज तो हम कहते हैं, इन विच ओनली वन डाइमेंशन इस प्रेजेट, इस प्रेजेट, इस प्रेजेट, कार्व 1D, कार्व 1D, उसके बाद आता है 2D, अब मैंने वन डी के बारे में आपको बताया, वन डी कोई अउटेट होता नहीं है, इस इसको जो मोशन ओफ लाइट है, मोशन ओफोडोन है, उसको बोलते हैं वन डी, मगर मंडी होता ही नहीं है, मगर हम क्या कहते हैं, इसके अदर एक डाइमेंशन यूज ओ, अब लैंध शाइब जिसको आप इमेजिन कर सकते हो वह वन्डी आता है जिसको सिर्फ आप इमेजिन कर सकते हो तो सब्सक्राइब ब्राहरं गलों अब आझाते हैं फोडियोफ्ट कुछ ज्यूटीkiem है श्यूटी जैट क्या होता है जिसको आप देख सकते हो, मगर फील नहीं कर सकते हैं, तच नहीं कर सकते हैं, उसे 2D कहा जाता है, जिसको क्या का जाएगा, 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 जिसको क्या का तो जिसमें दो डाइमेंशन यूज हो उसे तूडी कहा जाता है जैसे रेक्टेंगल आप रेक्टेंगल बनाते हो आप स्क्वर्ण बनाते हों और रेक्टेंगल बनाते हो तो ये सारी जो अ जो से 2D तराते हो और आता है ऐसे 3D object, object 3D object object 3D object एकम्स्टेट क्या होते हैं और, which we can, which we can, which we can, see, touch, or feel, जिसको आप टच कर सकते हो, feel कर सकते हो, देख सकते हो, उसे 3D कहा जाता है, अब 3D में क्या गया, आपकी बूक हो गया, एक्जाएक्ट आपट, बूक आ गया, यह पैंड मैंने ले रखा है, पैंड आ गया, यानि कि इस संसार में जितनी भी चीज चीज़े हैं, वो 3D के अंदर है, जिसको आप टच कर रहे हूँ, मैंने ये मारकर ने रखा, ये 3D के अंदर आता है, मैं खुद 3D के अंदर हूँ, ये घड़ी 3D के अंदर है, क्योंकि इसके अदर length भी है, breadth भी है, और height भी है, अब जैसे length तो ये होगी इसकी, breadth, breadth ये 3D के अंदर है, गया फॉर्ट कमाने इसके अंदर है, ये आप कया आ गया ? ये आपकी length आ गई, ये आपकी height आ गई, ये आपकी breadth आ गई, तो ये 3D dimension वी जिसको आप टच कर सकते हो, इस संसार में जितनी भी छीज़े हैं, जिस उनिवी चीजे हैं, यूर्यार से जितनी जित के बाई बदरते हैं 1D motion 1D motion क्या है जब कोई अब्जेक्ट जैसे एक चीटी है और चीटी किसके किनारे पर बदर यह जा रही है माना आपकी दिवार की जीदिवार के साथ सबसक्राइब चीटी जा रहे है तो उसका मोशन क्या है होगा दामेंच्षी यह सिर्फ लेंथ को ऑफरतर है है यह संट यह सनिए commentट देशिए मियाव क्ति हुष है मांना आप चलना शुरू करती हुज आप चल रहे हो या लीजर्ड चल रही है या सनेड जेक तो यह किसे चलते हैं हूं कुकि अप लैंठ भी कव्र कर्ले यहां से चलना शुरू करता हो और यह चल दिया यहां लेथ भी कपर हो रही है और भी अपर लेंट भी करो रही है और कि नहीं है कि जिसके अंदर दो डाइमेंशन चेंज हो उसे तूड़ी कहा जाएगा तो विए अट्र एनीय औज़ेक्ट जब एक प्लेन में प्लेन करता है जिसमें लेट और ब्रेट उसे प्लेन कहते है यानि के रेक्टेंगल जो था वो एक प्लेन है तो आप इसके बीच में बीच में कोई अब्जेक्ट चल रहा है तो वो क्या कलाएगा 2D मोशन आकशियर के बीच में कोई अब्जेक्ट चल रहा ह Boy कै तो क्या कंत्याइगा तो मतलब वो होता है जिसमें किसे भी ओब्जेक्ट जो चबम करता है लेंघ को या कि भाइमेंशिंज जब करता चेंज करने का मतलब क्या है आपकी आपका एरो प्लेइन है तो ये सारे क्या करते हैं ये तीन दैमेंशिंज एग लेगाख उड़ने के बाद यह वहीं करते है नहीं हैं उड़्डिम्यशन में चलता है आप इंए व को व क्लिन्स प्रीड़्य को भी आपकी थैं STEP में शेंगी जाने कि यह उड़ने वड़सारे चेज्च्छें है 3D motion में होती है train आपकी किसमें 2D motion में मगर aeroplane किसमें आपका 3D motion के अंदर है तो यह जो plane में चलती है plane मतलब plane का मतलब जिसके दर length और breadth होता है यह मैं खड़ा हूँ यह plane है कि कह आप लोग बैठे हैं हुआ plane है समझे लिए मेरी बात को तो जो चीच जिसके दर length और breadth यूज और यह वो plane है और सारी चीजे क्या है आपका जो यह हावा में जो कुछ है वो 3D है क्या बोलते इसको 3D motion आपको पिक्चर से देंते 3D movie है 2D movie है आपको पता लग जाता है तो यह वह 3D motion 2D motion 1D motion आप मोशन के बाद मैं आपको प्तालता हूं कि कि वर्टी मोशन 2D motion 3D motion इससे हमें पता लगता है कि motion कहीं तरह के होते हैं मदर में होते हैं linear, rectilinear, circular और oscillatory motion. जो हम पढ़े छूके हो कि dal आज यह 3D motion हे छिक्ण ही होते हैं जो हम पढ़ते chains अब मैं आपको यूटि के बारे कम जाता हूं कि आइक होती हैं इसकी होता है हूं यह उनिक्स चहें जो पता सब्सक्य सिर्भत है इसकि के अजो की कहा चनते उते हैं एक होती है के अप लोग की अपना रूल ओल चला रहा है कि अप लो की वजने से क्या हो गया है? कि इंट्रम्रों हो तो फंट फंटमेंटर इंड़ी है इस वजे से पूरी डुनिया ने नाइटिन सिच्टी में इस बारी मेरी में इन हो जिसके घुच ए उनसिक qu capitalist कि फंटमेंटर्वर सुब्सक्क्रणि ता पर अब कंई पार कि यॉनिटिस के बारा उंड़ में या दो लिंटर दूद ले के आओ आपके यह कह दिए कि आप 2 kg चावल ले आओ या 2 kg शुगर ले आओ तो आपने कभी देखा 2 kg को केजी क्या है? What is kg? kg is known as unit. kg को क्या कहा जाता है? unit कहा जाता है? kg को क्या कहा जाता है? unit कहा जाता है? यह unit है. 2 कह है? numeral value. extended value उन्होंने fix कर दी जो meeting हुई थी उसके अंदर extended value fix कर दी यह standard value हरे एक जगह चलेगी आप आप जाते हो आप कहीं किसी भी देश में चले जाओ डोलर में वेपार होता है यानि कि बिजला जो होता है dollar में होता है कि आपने किसी से पहले dollar देजना पड़ेगा फिर आप क्या करोगे? कोई भी समान किसी दूसरी देश से लोगे? फिर आप क्या करोगे? उसको बेंचोगे तो वो प्रुबे मिलेंगे तो फिर उसको डोलर में करना पड़ेगा कोई आप से लेगा तो बी डोलर में खरिदेगा फिर आप से प्रीदेगा आप दोलर देगा तो इस तरह यह जो वेपार होता है यह तो इस फिक्स कर दिए भी यह जो अप्र क्या है को अब टी समझरे अब मेरी बात को ली कुलेटर में ही तो अहले लेटर में ही दूद मेजर किया जाएगा तो योनित क्या है? यूनित क्या है यूनिति इसी भी quantity को मेजर करने के लिए एक standard value को unit इकाया जाता है unit क्या है, what is unit? unit, it is a standard value standard value to measure a physical quantity किसी भी physical quantity को मेजर करने के लिए standard value है you know, unit को ठाले छाता कैने, unit को रिखते है unit को निविकल बीज आजे और यू मतलब होता है you का मतलब होता है corps in chef co lubba Wat 10 kg, 10 kg का मतलब क्या है 10 degree tell kG कहा होता है unit af तो इससे कहा जाता हूँ, युनिट समझेगे है यूनिट से कहा जाता है? यूनिट से लिखा जाता है, अब नमातल नुमारीकल वेल्यू होगी, यूनिट अब मैं आपको बता लग given गाए कैसे आई यह आपको बताना हा कि ऑने आपको पता लगए कि नुमेरीकल एल्यू मतलब को इभी डिच्ट हो गया उसे नुमेरीकल वैल्यू उप्ते हैं समझे के आपने सी जो यह योडियो इनुट करता हूं तो यह आए कहाँ से कहीं बार सूचने हैं आपने से सामने होनी तो मैं से कोईच्चर वी पूछते मैं बताता हूं कैसे इंगलेंड आया सबसे पहले मारे पास इंगलेंड ने अपनी यूनिट थी इंगलेंड ने कहा कि मेरे वोडिंग काम चलेगा आपके देश में आप मेरे वोडिंग काम चलाओगे मैंने कैसी चलाओगे उन्होंने दिया FPS system of unit system of unit FPS system of unit दिया England वालोगे क्या दिया इस F का मतलमता foot P का मतलमता pound S का मतलमता second इसका नाम हो गया foot pound second system of unit foot pound second system of unit England ने का कि जब आप डान्ध माप अप मेजर करोंगे जब भी आक मेजर करो एदने दे जनुत वाघ्ट मैंजर करोंगे तो इसर जब कि शिस्जाव दर मेजर करोंगे तो मेजर करोंगी वाएगला मेंजर करोंगे और और सेक्ट सिस्टम इसके अंदर पुट आप लेंग को फूट में पांड को मांस को पांड में और टाइम को सेकेड़ करो दूसरा दूसरे लोग जो आपके पास पुराए फ्रेंच आए फ्रेंच में क्या दिया है सीजी एस सिस्टम अब क्या है आप सेंटीमीटर सेंटीमीटर में मेजर करोंगे आप लेंध को आप मास को आप सेकेड को में ताइम को में जे करोंगे सेकेड तो ये फ्रेंच फ्रांस ओलं दिया फ्रेंच सिस्टम अगर फ्रांस ने एक उस्टम दिया जिसका नाम था में के एस सिस्टम होगे इसको बहुत है सीजी एस सीजी एस का मतलब सेंटीमीटर ग्राम सेंटीमीटर सेंटीमीटर बहुत चोटा होता है इसलिए उन्होंने एम के एस दिया एक सिस्टम ओफ यूरेट जिसको आप मेट्रिक सिस्टम भी बहुते हैं मेट्रिक सिस्टम मेट्रिक सिस्टम के बाद में मास को में मेटर में मेजर किया उन्होंने लैंध को किलोग्राम में किलोग्राम में मेजर किया उन्होंने मास को सेकिंड में मेजर किया तो उन्होंने क्या किया बड़ा सिस्टम दिया इसमें लैंध को मेजर में मास को किलोग्राम में और टाइम को सेकिंड में मेजर किया जाता है तो यह हुता है आपको पता लगया कि जो जो को देश में आते रहे हैं वो अलग अलग सिस्टम लेके आते रहे हैं एक सिस्टम बनाया गया जिसको बोला जाता है ऑप अभी मैं अगला जो टोपिक कराने जा रहा हूं वह सिस्टम अगली विडियो के अंदर तो आप लोगों से रोक्ष्ट है मेरे कि जिस बच्चे को यह कोई डाउट है वो मेरे फोन नंबर पे 9812254187 पर पर मैंसेज करें मैं उसका रिप्लाई करूगा 9812254187 और इससे बड़ीया वीडियो रखने के आँगा तो आप सभी ने ध्याना करना है और काम करना शेयर करना है सबस्क्राइब करना है थैंक यू रही पूच्छ